Assalamu Alaikum everyone, खुश आमदीद आप सभी का हमारे चैनल में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं, आपने देखा ही है टाइटल में कि हमने क्या बनाने जा रहे हैं। तो है वो egg curry और बहुत ही लाजवाब तरीके से और बहुत ही आ, सिंपल और आसान तरीके से बनी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं egg curry. तो सबसे पहले हमने ये कुकर को रख दिया है गैस पे और ये प्रिपेयरिंग करके रख ली है। थोड़ी सी प्याज कट के रख कट करके रख ली है और ये अंडे हैं जो हमने बॉईल करके रख लिए हैं और आलू भी हमने छील के कट करके और धो के रख लिए हैं। इसको दो टुकड़े या आप जितने भी टुकड़े करना चाहें कर सकते हैं। और ये है लहसुन, अदरक और प्याज का पेस्ट और बहुत ही फाइन तरीके से इसे पीसा है। और चलिए तो अब हम कर इसमें डालेंगे ऑयल। और आप इसमें हमने इसलिए हम इस थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा डाला है क्योंकि egg curry है या कोई भी करी बनाओ तो उसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा हो, होता है तो अच्छा लगता है, उसमें तीरा वगैरह दिखता है। और वैसे आपकी चॉइस है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो ये हमने इसमें ऑयल डाल दिया है और अब हम इसमें डालेंगे मेथी। और ये मेथी से बघरती है, इसको, इसका फ्लेवर अच्छा आता है। तो हमने इसमें थोड़ी सी मेथी डाल दी है और जब ये इसका कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे प्याज जो हमने कट करके रखी हुई थी। तो अब हम डाल रहे हैं ये प्याज। ये प्याज डाल दी है और इसको अब चलाना है जब तक ये ब्राउन नहीं हो जाती, इसको चलाते रहना है। और इस न्यू ईयर आप लोग कहाँ कहाँ घूमने गए, कैसे सेलिब्रेट किया, तो बताइएगा हमें कमेंट्स करके। आप लोग कमेंट्स ज़रूर किया करें और हमें आप लोग के कमेंट्स पढ़ना, उसका रिप्लाई करना बहुत अच्छा लगता है। और इससे पता चलता है ना कि आप लोग हमें कितना लाइक करते हो, तो इसलिए थोड़ा सा अच्छा लगता है। कमेंट से ही तो पता चलता है ना कि आप लोग के मतलब किस तरह से हम पसंद करते हैं नहीं, या फिर हमारी वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं कि नहीं अच्छी लगती हैं, तो अच्छा लगता है। और और ये थोड़ी सी हरी मिर्ची भी इसमें कट करके रख लेंगे, बीस से दो टुकड़े कर लेंगे इसके, तो वो भी डाल देंगे। और मिर्ची का भी फ्लेवर अच्छा अच्छा सा ही आता है हरी मिर्च का। वैसे भी हम लोग को लाल मिर्च थोड़ी इग्नोर करना चाहिए और हरी मिर्च और काली मिर्च का ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। तो ये हमने हरी मिर्ची भी डाल दी है और ये देखिए अब हम इसमें आलू डाल दिए हमने इसमें और इसको हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे इन आलूओं को। और थोड़ा सा इसमें कोटिंग हो जाती है ना ऑयल की तो अच्छा लगता है और वो टूटता भी नहीं है आलू। तो इसको आलू को फ्राई कर लिए हैं और हाँ वो एक जो थे तो उनको भी हमने शायद फ्राई किए हैं हाँ फ्राई हाँ जी ये फ्राई कर लिए हैं। तो एक को भी इसी में फ्राई कर लिया था। और अब हम इसमें मसाला भूनेंगे। तो ये हमने डाल लिया है एक चम्मच भर के डाला है इसमें। और इसको खूब अच्छे से भूनना है मसाले को। तो ये देखिए इसमें मसाला भून रहे हैं। और आप चाहें तो अलग से कढ़ाई में भी एक और ये आलूओं को फ्राई कर सकते हैं, लेकिन हमने इसी में कर लिया था। आ, क्या करना ज़्यादा मतलब इधर उधर वेस्ट करने से। और ऑयल भी हमने इसी में इसलिए ज़्यादा डाला था कि हम इसमें फ्राई कर सकें। तो मेरे दोनों ही काम हो गए और आलू और अंडे दोनों ही फ्राई हो गए। और ये मसाला देखिए भून रहा है और इसमें ड्राई मसाले डालने हैं। तो वो ड्राई मसाले भी डालेंगे। और आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती है या फिर आप लोग कैसी वीडियोस देखना पसंद करते हैं, सब हमें बताया करें। और आप तो जानते ही हैं, हम सबसे पहले इसमें नमक से ही मसालों में शुरुआत करते हैं। तो ये नमक डाल दिया है और ये पिसी मिर्च डाली है और ये हल्दी पाउडर है और थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाल दिया है इसमें। तो ये सब डाल दिया है और इसे फिर अच्छे से इन मसालों को अच्छे से पकाना है क्योंकि जितने अच्छे से ये मसाले पकेंगे, भुनेंगे तो उसमें स्मेल नहीं रहेगी। और थोड़ा सा ये पानी डाल दिया है क्योंकि वो जल ना जाए मसाले। थोड़े से ना लगने लगते हैं मसाले। अगर आप पानी नहीं डालते हैं तो थोड़ा सा पानी डाल दें तो मसाले जो है वो लगेंगे नहीं। और इसे कम से कम कम से कम दो मिनट तक इसे भूनना है जब तक का इसका ऑयल नहीं दिखने लगता है। तो हम खूब अच्छे से इसे भून लेंगे। तो अब देखिए ये भुन गया है मसाला। तो अब हम इसमें जो आलू फ्राई करके रखे हुए थे वो डाल देंगे और सब अच्छे से इसमें डाल देंगे सारे आलू। और ये जो एक जो है ये बाद में डालेंगे क्योंकि अभी डाल देंगे ना तो वो फूट जाएँगे। और ये जो आलू थे ये फ्राई कर लिए थे तो हाफ़ पक ही गए थे।
थोड़े थोड़े। और अब हम जब एक इसमें ना सीटी लगाएँगे और इसमें पानी डाल के और एक सीटी लगा देंगे और तो एक सीटी में बस हो जाएगा ये। और उसके बाद जब ये पूरा तैयार हो जाएगा तो हम इसमें एक डाल देंगे। और ये देखिए थोड़ा सा इसमें वो रह गई थी तो थोड़ा सा फ्राई करने में ही आलू हो गया था और जो बचा कुचा है तो वो भी हो जाएगा इसमें मतलब पकने में। तो इसमें शोरबा भी पक जाएगा और आलू भी। और इस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है, वरना फिर अलग से एक बार आलू बॉईल करो। बहुत से लोग अलग अलग तरीके से बनाते हैं, बहुत से आलू बॉईल करके डाल देते हैं और या फिर ऐसे भी डाल देते हैं मसाला भून के। तो ये इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल रहे हैं और ये होममेड गरम मसाला है, आप लोग भी बना सकते हैं। और ये ज़ीरा पाउडर है, तो ज़ीरा पाउडर और ये गरम मसाला बहुत आ, मतलब अलग सा फ्लेवर आता है। और अगर आपको ज़्यादा तीखा चाहिए तो इसमें काली मिर्च भी डाल सकते हैं पाउडर, काली मिर्च पाउडर। और ये देखिए अब ये हो गया है तो हम इसमें सीटी लगा देंगे और बस एक सीटी आ जाने पर और ये जो एक जो है वो उसको हम बाद में डालेंगे। और एक सीटी के बाद ये हो जाएगा तैयार। तो ये देखिए अब हम लोग खोल के देखते हैं इसे कि ये बन चुका है या नहीं। तो ये देखिए लगभग ये पूरा पक चुका है और इसमें तेल पूरा ऊपर आ गया है और कितना अच्छा लग रहा है देखने से, एकदम जैसे लग रहा है आ, मतलब चिकन वगैरह बना है तो बिल्कुल वैसे ही लग रहा है और एकदम भी नहीं लग रहा है कि ये egg curry है। और ये देखिए ये जो हम कट करके रखे रहते हैं हरा धनिया, और काफ़ी दिन का है, कम से कम ये दो हफ़्ते हो चुके हैं और जब से हम ये चला रहे हैं और बस इतना ही ये बचा हुआ है, लेकिन फिर भी उसका कलर और मतलब उसकी ड्राइनेस एकदम भी ड्राई नहीं हुआ है, वैसे ही हरा बना बना हुआ है और एक बार और ये चल जाएगा। तो ऐसे आप काम करने से तो ज़्यादा दिन चीज़ें चलती हैं, आपका पैसा भी वेस्ट नहीं होता है। और तो अब हम ये डाल रहे हैं एग जो हमने बॉईल करके और फ्राई किया था। बहुत ज़्यादा हमने नहीं फ्राई किया और एक अंडा फूट गया था तो उसको हमने नहीं डाला, वरना पूरा उसमें मिक्स हो जाता तो अच्छा नहीं लगता। तो ये देखिए ये तैयार हो गई है हमारी egg curry और अब हम इसे डिश आउट करके दिखाते हैं ये कैसे बनी है। देखने में भी इसका अच्छा लग रहा था टेक्सचर इसका और खाने में भी अच्छी बनी थी, बहुत ही टेस्टी। तो ये देखिए हम डिश आउट करके दिखा रहे हैं आप लोगों को।
बस हमें जो भी आता है हम आपके, आप लोगों के साथ शेयर करते हैं और हमें अच्छा लगता है आप लोगों के साथ शेयर करना और बनाना। तो देखिए बहुत ही डिलीशियस लग रही है ये डिश। पास से देखिए कितना अच्छा इसका कलर आ रहा है और खाने में भी बहुत ही अच्छी बनी हुई थी। तो अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो ज़रूर करिएगा हमें और बस आप लोगों का प्यार ऐसे ही चाहिए। तो देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना ये egg curry, और खाने में भी टेस्टी थी, देखने में जितनी अच्छी लग रही थी वैसे खाने में भी बहुत ही टेस्टी थी। तो चलिए, आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और पास ही लगे बेल आइकन को भी दबा दिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, शब्बा खैर, thank you, duaon Mein Yad रखिएगा। Thank you all.